Dear students of class first, today is your English class and today I'm going to teach you a poem and the name of this poem is The Swing. Swing का मतलब होता है झूला. Now let's begin to sit on a swing and move up and down. Oh, that is so much fun. जब आप झूले पर बैठकर झूलते हैं और उसमें ऊपर और नीचे जाते हैं तब आपको कैसा लगता है, कैसा फील होता है? आज जो हम पोम रीड करने जा रहे हैं, उसमें हम यही फील करेंगे कि जब हम स्विंग पर झूला झूलते हैं, झूले पर झूलते हैं तो हमें कैसा फील होता है। यानी जब हम ऊपर जाते हैं, ऊपर से फिर से नीचे आते हैं, तब आपको किस तरह का फील होता है कौन कौन सी चीज़ें आपको दिखाई देती हैं, ये हम इस पोम में रीच करेंगे। This poem is written by Robert Louis Stevenson ये जो पोम लिखी गई है, ये रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन के द्वारा लिखी गई है। Now let's read the poem. How do you like to go up in a swing up in the air so blue oh I do think it the pleasantest thing ever a child can do. इस पोम के अंदर पोएट बताते हैं कि जब आप झूले के ऊपर बैठते हैं, तब आपको कैसा लगता है? क्या आप सभी को झूले पर बैठना पसंद है? और जब आप झूले पर बैठते हैं और झूले पर ऊपर की तरफ़ हवा में, आसमान में जाते हैं, तब आसमान एकदम ब्लू कलर का हमको दिखाई देता है। और मुझे ऐसा लगता है, पोएट ऐसा बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है, मैं ये सोचता हूँ कि जब बच्चे झूले पर बैठकर झूला झूलते हैं तो यह एक बहुत ही आ, बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुखद थिंग बच्चों के लिए होती है, जिसे हर एक बच्चा कर सकता है। Up in the air and over the wall till I can see so white rivers and trees and cattle and all over the countryside. आगे पोएट बताते हैं कि जब झूले पर बैठकर ऊपर हवा में जाते हैं, ऊपर की तरफ़ जाते हैं, तब दीवार से ऊपर तक हम चले जाते हैं और हमें ऐसा लगता है हम वहाँ से आ, सारी वॉल्स को यानी सारी दीवार को देख सकते हैं। उसके साथ साथ जो चौड़ी चौड़ी रिवर्स, बड़े बड़े ट्रीज और बहुत सारे एनिमल्स जो होते हैं उनको भी वहाँ से देखा जा सकता है। Till I look down on the garden green, down on the roof so brown, up in the air I go flying again, up in the air and down.
और ऊपर जाकर जब वहाँ से नीचे देखते हैं तो आगे पोएट बताते हैं कि झूले से हम ऊपर जाकर और जाते हैं तब हमें कैसा लगता है और जब वहाँ से हम फिर से नीचे की तरफ़ देखते हैं तो वहाँ ऊपर से नीचे चारों तरफ़ ग्रीन गार्डन दिखाई देता है, हरियाली दिखाई देती है और घरों के ऊपर की जो छतें होती हैं, जो रूफ्स होती हैं, वो ब्राउन कलर की बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। और इतना देखते ही जब हम नीचे इतना देख ही पाते हैं कि अचानक से फिर से हमारा झूला फिर से हवा में ऊपर की ओर चला जाता है और फिर से नीचे ऊपर नीचे ऊपर करने लगता है। मीन्स इस पोम के अंदर पोएट ने बताया है कि हम जब झूले पर बैठकर झूला झूलते हैं तो किस तरह से झूला ऊपर की तरफ़ जाता है, फिर नीचे की तरफ़ आता है और जब ऊपर की तरफ़ हम स्विंग के अंदर ऊपर की तरफ़ जाते हैं तब ऐसा लगता है जैसे वहाँ से सारी वॉल्स, सारी रिवर्स, ट्रीज, कैटल्स सभी बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है जैसे हम पूरे गाँव को वहाँ से देख पा रहे हो। चारों तरफ़ की हमें दिखाई देता है। और फिर जब स्विंग नीचे की तरफ़ आता है तो नीचे हम देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे पूरा गार्डन ग्रीन कलर से भरा हुआ दिखाई दे रहा है, चारों ओर हरियाली दिखाई दे रही है। छतें जो होती हैं, घरों की जो रूफ्स होती हैं, वे भी सुंदर दिखाई देती हैं और इतना देखते ही देखते तभी अचानक से एकदम से झूला फिर ऊपर चला जाता है और फिर नीचे आ जाता है और इस तरह से बहुत ही सुंदर आनंद, बहुत ही सुंदर बच्चों को लगता है।